कोई भी गाली कटुवचन ताड़े वो बांधे मारता, ईर्ष्या व पर संताप छल नाना तरह से जारता। चाहे न बदला जो पुरुष समदृष्टि रखते भेव हैं, मन मार के रहते सदा प्रत्यक्ष में वे देव हैं। कोई यदि गाली दे, कट कठोर वचन कहे, बांधे, ताड़ना दे, मारे, किसी बात को लेकर के ईर्ष्या करे, नाना प्रकार से छल बल करके जलाए, संतापित करे, ये सब सहते हुए भी जिसके मन में बदला लेने की भावना नहीं होती है, किंतु सब पर समदृष्टि रखते हैं और सब समय अपने मन को मार करके रहते हैं, ऐसे पुरुष प्रत्यक्ष देव हैं। देव लोग ऊपर आकाश में मानते हैं, एक कल्पना है। पुराने जमाने में देव देवता भी मनुष्यों की एक श्रेणी, एक जाति, मनुष्यों से अलग वे नहीं थे, लेकिन धीरे धीरे करते करते महिमा बढ़ती गई, कल्पनाएँ फैलती गई और ऊपर आकाश में देवलोक मान लिया गया। वैदिक ऋषियों ने प्राकृतिक शक्तियों को देवता माना। सूरज आकाश में है, सूरज निकलता है, धरती के प्राणी जाग जाते हैं, सूरज से प्रकाश मिलता है, उष्णता गर्मी मिलती है, सूरज से ही फसलें पकती है, इसलिए कहा गया कि सूरज देवता है। पानी आकाश से बरसता है, कभी बहुत जोर से बरस जाता है, कभी बिल्कुल नहीं बरसता, कभी सामान्य बरसता है। पानी बरसने पर फसल होती है, नहीं बरसने पर नहीं होती। ज़्यादा पानी बरस जाता है तो बहुत नुकसान कर जाता है। तो कहा कि ये देव है, कभी कुपित हो जाते हैं तो ज़्यादा बरसते हैं या नहीं बरसते, प्रसन्न रहते हैं तो बराबर बरसते हैं।
चंद्रमा आकाश में ही है, बिजली आकाश में चमकती है, हवा चलती है, कभी आंधी आ जाती है, कभी सामान्य। तो ऋषियों ने कहा ये सब देवता है, उनको खुद करने के लिए उन्होंने यज्ञ हवन शुरू किया। फिर वहाँ से आकाश में देवलोक मान लिया गया। लेकिन ऐसा देव सूरज, चंद्रमा, आकाश, वर्षा, बादल और बिजली की चमकना, ये सब प्राकृतिक है। इनमें कोई चेतना नहीं है, कोई ज्ञान गुण नहीं है। इनकी क्रिया ज्ञानपूर्वक नहीं होती, इनकी जो क्रिया है स्वाभाविक है। वैदिक ऋषियों की सूझ थी, उन्होंने उनको खुद करना चाहे तो हवन तर्पण शुरू कर दिए। बाद में जब पुराण बढ़े तब अनेक देवलोक मान लिया गया और देवताओं को मनुष्यों से अलग काट दिया गया। लेकिन देवता मनुष्यों से अलग नहीं है, मनुष्यों की एक श्रेणी। प्रत्यक्ष देव हम किसको कहें? ऐसे तो श्री राम रहत साहब ने कहा है, प्रत्यक्ष देव साधु गुरुमान, मान महात्म भरम भुलान। निर्मल जीवन जो संत गुरु हैं वे प्रत्यक्ष देवता है, लेकिन उनको देवता न मानकर लोग मान महात्म मिथ्या महिमा में भूल गए हैं। जो हमें सदुपदेश दे, हम कल्याण का रास्ता बताए, मानसिक प्रसन्नता दे, वो वो देव है। इस छंद में बताया गया है कि देव कौन है? जो का जो किसी से गाली, कटुवचन, ताड़ना, मारना, बांधना, ईर्षा, नाना प्रकार के छल, संताप पाकर के भी बदला लेने की भावना नहीं रखता है, समदृष्टि रखते हैं। किंतु जो उनको सताते हैं उनके प्रति भी कल्याण कामना रखते हैं, अपने मन को मार करके रहते हैं, वे प्रत्यक्ष देव। और कोई भी मनुष्य इस प्रकार का देव हो सकता है।
आदत बिगड़ी है, इसलिए थोड़ी कठिनाई का अनुभव होगा। लेकिन कोई अभ्यास करे, साधना करे तो कोई भी ऐसा हो सकता है। हम कहते भी हैं किसी को, कोई बहुत सज्जन है, बहुत सरल, ईमानदार, सेवा परायण, कोई कुछ कह दे, गाली दे भी तो भी बिल्कुल शांत, कहा था भैया वो तो देव है। तो ऐसे सज्जन पुरुष को ही देव कहा जाता है। यहाँ जो देव कहा जा रहा है, जो हिंदी में देव का अर्थ है, भारत में जो देव माना गया है उसके अनुसार से। सज्जन, सुशील, ईमानदार, चरित्रवान, सेवापरायण, सहनशील, उसको देव कहा जाता है। फारसी भाषा में कहें तब जो बड़ा क्रूर हो, एकदम शैतान, तमाम प्रकार के गलत काम, बात बात में किसी को मार देता हो, कहते हैं अरे वो आदमी वो देव है भैया, उसके, उसके पास मत जाना। फारसी में देव का अर्थ होता है शैतान, दुर्जन, दुष्ट। और संस्कृत में देव का अर्थ होता है सज्जन, शांत। ये भेद है दोनों में। फारसी में कोई कह दिया, फारसी वाला यार वो देव है, तो समझ लो बहुत गलत आदमी है वो। और हिंदी वाला कहे भैया देवता है तब बहुत बढ़िया आदमी। तो यहाँ तो भारतीय परंपरा में, संस्कृत में, हिंदी में जो देव का अर्थ है उसके अनुसार से है कि जो सज्जन है, सुशील है, शांत है, सहनशील है, समदृष्टि रखने वाले हैं, सब समय अपने अपने मन को मार करके रहते हैं, वो देव। जिनकी मधुर वाणी अमद और सत्य से सानी हुई, तलवार के बदले क्षमा संतोष मन मानी हुई, तन मन वचन से शांत संतोषी सरल जनकंत हैं, निज पर के हित में रत सदा, वास्तव में वे ही संत हैं। जिनकी वाणी अमद, अमद मान रहित विनम्र और सत्य से ओतप्रोत है, साथ साथ मधुर। कहा जाता है कि सत्य कठोर और कड़वा होता है, लेकिन उसको भी जो अधिक से अधिक मधुर और मुलायम बना करके कहता है और निर्माण युक्त, अमद निर्माण युक्त विनम्र।
तो जिनकी वाणी मधुर है, विनम्र है और सत्य से ओतप्रोत है, कोई यदि तलवार लेकर के भी मारने आए और मारने लगे तो भी ऐसे व्यक्ति के प्रति जो क्षमा का भाव रखता है, उसके प्रति क्रोध नहीं करता। जो मिल जाए उसमें संतोष रखता है। ये मिले वो मिले, ये खाऊं ये पहनूं, ऐसे कोई आशा नहीं, मन में कमी का अनुभव नहीं है। जो मिल जाए सब में संतुष्ट, जिसे कभी कमी का अनुभव नहीं होता है, किंतु जितना मिल जाता है समझता है बहुत ज़्यादा मिल गया है, ऐसा संतोष। संतोष का अर्थ जो मिल जाए, जब जो मिले उसको पर्याप्त समझना, कम ना समझना। आगे और आया भी वही, तन मन वचन से शांत, तन और तन मन वचन से शांत, जिसका तन भी शांत, मन भी शांत, वाणी भी शांत। संतोषी, आए पहले कहा कि जो मिल गए उसमें संतुष्ट। सरल जनकंत है। कंत का अर्थ होता है प्रसन्न, और कंत का अर्थ होता है स्वामी, कंत का अर्थ होता है मालिक, ईश्वर। कंत का अर्थ पति भी होता है। तो यहाँ कंत है मतलब हम कह सकते हैं प्रसन्न है, जो सब समय प्रसन्न रहते हैं, जो तन मन वचन से शांत हैं, संतोषी हैं, सरल है और सब समय हर स्थिति में प्रसन्न रहने वाले हैं। या सरल जन कंत, लोगों का मालिक, मालिक मतलब लोगों को सन्मार्ग दिखलाने वाले, अनेकों के श्रद्धे, कोई श्रद्धे न हो तो भी संत के गुण है उसमें, लेकिन यहाँ बात है सब समय प्रसन्न, अपना मालिक खुद, निज पर के हित में रत सदा, और जो अपना आत्मकल्याण का काम करते हुए भी परहित में लीन रहते हैं, लोगों को हित का, कल्याण का, शांति का मार्ग बताते रहते हैं। वस्तुतः वो उन्हें ही संत कहना चाहिए, वे ही संत हैं। अब एक वेश है, उस वेश पहनने वाले जो भी रहते हैं उन्हें भी कहा जाता है भाई वो संत हैं, हमारे यहाँ इतने संत आए हैं, तो वो वेश के आधार पर कहा जाता है। वेश के आधार पर भी संत माना जाता है। लेकिन खाली वेश हो तो भले संत तो मान लेंगे, लेकिन अंदर शांति नहीं रहेगी। संत तो शांत हो, वो शुद्ध है। तो जिनकी वाणी मधुर है, निर्माण युक्त, विनम्रता से पूर्ण, सत्यता से पूर्ण, तलवार लेकर के जो मारने आए उसके बदले में भी क्षमा का भाव, संतोष ससमय मन संतुष्ट है, तन मन वचन शांत सरल, सब समय प्रसन्न, और मन इंद्रियों पर विजय प्राप्त करके अपना मालिक खुद जो बन गए हैं, अपना कल्याण कर रहे हैं, दूसरों के हित में भी रत लीन हैं, डूबे हुए हैं। और स्वतः ऐसे ही पुरुष संत कहे जाने लायक हैं, वे ही संत हैं। निज पर वो, निज देह वो परदेह, वो पांचों विषय जग भोग जो माने हुए जो स्वर्ग वैकुंठादि रमणी भोग को, सब स्वप्नवत है जान कर, नित शांत स्वयं स्वरूप है। मन में न माया मोह है, वे ही विरागी भूप हैं। जो अपनी देह अन्य लोगों की देह और संसार के पांचों विषय भोग, इनके अतिरिक्त माना हुआ जो स्वर्ग है आकाश में, उस आकाश आदि के जो वो जो स्वर्ग आदि के भी जो भोग हैं, समझते हैं कि सब स्वप्नवत निस्सार है, बेकार। और ऐसा जान करके अपने स्वरूप में शांत है। अपना शरीर प्रत्यक्ष है, दूसरों का शरीर प्रत्यक्ष है, और एक दिन न हमारा शरीर रह जाएगा, न हमारे मित्र परिजन संगी साथी किसी के शरीर रह जाएगा। किसका शरीर रहा है, किसका रहेगा? लेकिन जानते हुए भी आदमी मोहग्रस्त हो जाता है। अपने शरीर में अहंकार करता है, मोह करता है, फिर अन्य शरीर में मोह कर लेता है, आसक्त हो जाता है। और संसार के जो भोग हैं पांच विषय, उनमें आनंद मान करके उनके पीछे रात दिन दौड़ता रहता है, उनको जीवन लक्ष्य मान लेता है। कुछ लोग ऐसे हुए जो संसार के भोग हैं उनमें आसक्त नहीं होते, उनसे विरक्त हो जाते हैं, उदासीन। लेकिन सोचते हैं संसार के भोग तो तुच्छ हैं, इनमें क्या रमना, इनमें क्या आसक्त होना, इनके पीछे क्या दौड़ना। ऐसा काम करो धर्म भक्ति पुण्य परमार्थ का कि मर करके स्वर्ग में जाओ, फिर वहाँ भोगों को भोगों को भोगो छक करके। क्योंकि स्वर्ग में जाने पर शरीर सदैव जवान रहेगा, बुढ़ापा आएगा ही नहीं और कभी बीमारी भी नहीं होगी, शरीर की ताकत घटेगी ही नहीं, चाहे जितना भोगों को भोगते रहो। इसलिए दुनिया के भोग में न, न रम करके स्वर्ग का पाने का भोग पाने के लिए प्रयास करो। लेकिन वो भी पहली बात तो काल्पनिक, दूसरी बात यहाँ के जो माने गए भोग हैं उनका ही उत्कर्ष रूप। जैसा भोग चाहता है आदमी दुनिया में वैसा भोग नहीं मिलता। खाने बैठे पाँच दस लड्डू खा लिए, अब पेट भर गया। स्वर्ग में खाते रहा हजारों दो हजार, हजार दो हजार लड्डू, फर्क थोड़े पड़ने वाला है, चाहे जितना खा लो। यहाँ दो चार घंटे सिनेमा देखे, आँख गर्म हो गई, थक गई। सिनेमा में वहाँ देखते रहो हजारों हजारों साल तक, कोई गर्मी वर्मी नहीं होगी। यहाँ स्त्री पुरुष के भोग है, थोड़े में शरीर शिथिल, वहाँ भोगते रहो हजारों हजारों साल तक लगातार, इंद्रियाँ शिथिल नहीं होगी। सब भोग को, को एकदम उत्कर्ष रूप दे दिया गया है। काल्पनिक। दुनिया में आदमी को जो जो नहीं मिलता है स्वर्ग में सबका प्रबंध कर लिया गया है, और जो जो नहीं चाहिए सबको वहाँ से हटा दिया गया है, क्योंकि कल्पना में हटाना है। लेकिन जो पुरुष दुनिया, चाहे दुनिया के भोग हो चाहे माने हुए <coughs> स्वर्ग आदि के भोग, सब समझते हैं कि सब स्वप्न के समान निस्सार है, कहीं भी आसक्त नहीं होते, सबको तुच्छ नश्वर दुखद जान करके मन से त्याग दिया सबका, नित्य शांत स्वयं स्वरूप है और अपने स्वरूप में हर समय शांत, स्थिर है। मन में न माया मोह है, जिसके मन में रंच मात्र भी माया का मोह नहीं है। मायातीत, मोहातीत, वे ही विरागी भूप हैं, वे ही वैराग्यवानों में भूप सम्राट हैं, शाहनशाह हो गए। संसार संतृत शोक से रहते उदासी नित्य हैं, झूठे हर्ष व शोक मानस धार से अतिरिक्त हैं। आसक्ति तन मन वचन से जो त्याग निज में थीर हैं, अंतिम अवस्था को लिए वे ही विरागी वीर हैं। संसार, संसरण, संसृति आया ही है। जो सरकता रहे, स्थिर न हो, उसका नाम संसार। जो चलता रहे, बदलता रहे, उसी का नाम संसार। और संसार के प्राणी पदार्थों के संबंध से मोह शोक की उत्पत्ति। तो जो संसार जो निरंतर चल रहा है, परिवर्तनशील है, इससे वे जो नित्य उदास रहते हैं। संसार के भोगों को देख करके जिसका मन ललचाता नहीं है, उदासीन। उदासीन का अर्थ होता है तटस्थ। उदासीन का मतलब मन मोड़ लेना, मुख मोड़ लेना। तो संसार से जिन्हों जो उदासीन हैं, जिन्होंने अपना मन संसार से मोड़ लिया है, झूठे हर्ष व शोक मानस धार से अतिरिक्त है। थोड़ी अनुकूलता मिलती है हर्षित, थोड़ी प्रतिकूलता मिलती है शोकित। ये आम आदमी की दशा है। और अंत में न अनुकूलता रह जाती है, न प्रतिकूलता रह जाती है। हम सब अपने बीते हुए जीवन को देखें, कितनी अनुकूलताएं आई और कितनी प्रतिकूलताएं आई, लेकिन भूतकाल की अनुकूलता प्रतिकूलता में से आज हमारे साथ क्या है, कौन है, कितना है? कुछ नहीं, सब झूठे हो गए।
तो ये हर्ष और शोक मानना सब झूठा है, एक मन का खेल। और मानस धार जो मन का, मन की धारा है, मन की कल्पना है, मनोविलास, उससे अपने को अलग कर लिया है, उससे दूर। आसक्ति तन मन वचन से जो त्याग निज में स्थिर है, सबकी आसक्ति तन मन वचन से त्याग करके जो अपने आप में स्थिर हैं। अंतिम अवस्था को लिए, सब समय अंतिम अवस्था को लिए है। हर समय शरीर को मौत के मुख में देखता है। वे ही विरागी वीर हैं, वे वैराग्यवानों में वीर हैं। हम यदि अपने आप को हर समय मौत की मुख में देख लें तो कोई गलत काम कर पाएंगे? जिस प्रकार आज असावधानी में, उन्माद में, प्रपंच में, बिना मतलब के काम में हमारा समय जा रहा है, क्या हम ऐसे ही अपने समय को खो पाएंगे? मौत को भूल जाते हैं, इसलिए मन बार बार प्रपंच की ओर आकर्षित होता रहता है। जिन भोगों को अनेक बार भोग चुके, उन्हीं उन्हीं भोगों की तरफ दौड़ता रहता है। अंतिम अवस्था को लिए, अंतिम जो सब समय अंतिम अवस्था में हर क्षण अपने को मौत के मुख में देखता है, उसके मन में किसी के लिए आसक्ति रह ही नहीं जाएगी। फिर उसका मन दुनिया के भोगों की तरफ दौड़ेगा ही नहीं। जो ऐसा है वो विरागी वीर है, वैराग्यवानों में वीर है, श्रेष्ठ। कल्याण की प्राप्ति के लिए यही हमको करना ही होगा। जो कल्याण चाहे, दुख निवृत्ति चाहे सदा के लिए, वो सबके लिए यही रास्ता है। सबसे उदास, सबकी आसक्ति का त्याग। मौत का ख्याल रहे तो आसक्ति का त्याग अपने आप हो जाए। मौत का ख्याल नहीं होता, इसलिए हम बार बार आसक्त होकर अपने आप को भूले रहते हैं। सुख आश हानि रुलाभ माना मान राग और द्वेष हैं। अंतःकरण से उठ गए किंचित रहे नहीं शेष हैं। मानंदियां सन्मुख नहीं, निज पद में एक रस युक्त हैं। आसक्ति से अत्यंत विरत सोई सत्य जीवन मुक्त हैं। जिसके मन में संसार से सुख पाने की रंच मात्रा आशा नहीं रह गई है, सांसारिक हानि लाभ मान अपमान, राग द्वेष का भाव जिसके अंतःकरण से पूरा का पूरा मिट चुका है। किंचित भी मान अपमान का भाव नहीं है, हर्ष शोक, हर्ष शोक नहीं है, राग द्वेष नहीं है। जो सांसारिक चीज़ों के बनने में जरा भी हानि का अनुभव नहीं करता, नहीं बिगड़ने में, अपमान होने में हानि का अनुभव नहीं करता। चीज़ें मिल गई, रुपए पैसे मिल गए, सम्मान हो गया तो इसमें जरा भी लाभ नहीं मानता। हानि लाभ की भावना मिट गई। मानंदियाँ सन्मुख नहीं, अब कुछ मानंदी नहीं रह गई, सब मानंदी समाप्त। निज पद में एक रस युक्त हैं, अपने आप में एक रस स्थिर है, शांत। मान मान करके ही हम बंधन बनाते हैं। मान मान बंधन तर आवा, निज कर्तव्य में आप बंधावा। ज्यों सोना ललनी गहियो, कीट कुशारी मांझ, ऐसी गति या जीव की भई दिवसते साँझ। ये श्री पूरण साहब कहते हैं। तो मान मान के मान्यता बना बना करके हम अपने लिए बंधन पर बंधन बनाते चले जाते हैं। लेकिन जिनके मन से मानंदियाँ सब मिट गई, निज पद में एक रस, एक रस अपने आप में स्थित, आसक्ति से अत्यंत विरत, आसक्ति से अत्यंत दूर, एकदम अनासक्त, पूर्ण निष्काम, सो सत्य जीवन मुक्त है, उसी को जीवन मुक्त संत कहना चाहिए। जीवन मुक्त की पहचान, जिनके हृदय वैराग्य तीखा तीर कीन्हा घाव है, ते व्यर्थ की बोली क्रिया मानव गति दुख भाव है। रहता हृदय है ठप उनका, शांत चित निज रूप हैं। मानस स्ववत करबेरवत वे मुक्त धीर स्वरूप हैं। जिनके हृदय में वैराग्य का तीखा तीर चुभ गया है और उसने घाव बना दिया है। किसी के हृदय में तीर लग जाए और न निकले तो तो घाव बना देगा, वो आदमी पीड़ित रहेगा।
उसका तो प्रांत हो जाएगा। लेकिन यहाँ कहा गया है, जिसके हृदय में तीर तो चुभ गया है और चुभ करके उस तीर ने घाव बना दिया है, लेकिन कौन सा तीर? वैराग्य का तीर। घाव बनाने का अर्थ क्या है? राग की बिल्कुल निवृत्ति। वैराग का तीर है तो वैराग का तीर राग को तोड़ दिया। अनादिकाल से राग बना है मन में और राग हमें खींचता रहता है बाहर, लेकिन वैराग का तीर चुभ गया है और उसने घाव बना दिया, मतलब राग को बिल्कुल तोड़ दिया, कहीं कुछ नहीं। ते व्यर्थ की बोली क्रिया, जिसे व्यर्थ की बोली, व्यर्थ के बात, व्यर्थ की क्रिया तीर के समान चुभते हैं। और इस इसमें व्यर्थ की बोली में, में जिसके मन में पक्का दुख का निश्चय है, मानस गति दुख भाव है, मन की उलझन, मन की चंचलता में जो सब समय दुख देखता रहता है, रहता हृदय है ठप उनका, जिनका हृदय एकदम ठप हो गया। ठप हो गया मतलब ये नहीं है कि हृदय के ने धड़कना बंद कर दिया है, क्योंकि खून सफाई करना बंद कर दिया। ठप मतलब शांत, एकदम निर्द्वंद, शांत चित्त निज रूप है, अपने स्वरूप में सब समय शांत है। हृदय ठप होने का मतलब है आशा, तृष्णा, कामना बिल्कुल मिट जाना, मन कहीं जिनका नहीं दौड़ता है बाहर। मानव स्ववश कर बेर, इसलिए मन कैसा है? स्ववश है। कैसे कर बेर? हाथ में बेर लिए रहना, हाथ में बेर है सामने एकदम प्रत्यक्ष, उसके लिए कोई प्रमाण की आवश्यकता नहीं है। हाथ में बेर लिए रहने में भी कौन भार है? वो तो प्रत्यक्ष है, वैसे प्रत्यक्ष है, भार भी नहीं है। ऐसे ही जिनका मन एकदम सोबस, कभी पर्वत होता नहीं, पर्वत होने का अर्थ क्या है? बाहर भटक जाना। तो जिनका मन एकदम पूर्ण सोबत है वही मुक्त थीर स्वरूप है, वह जीते जी मुक्त, अपने स्वरूप में थीर शांत। नरदेह में आए हुए गुरुभक्ति अधिकारी सभी, गुरुभक्तिधारी बोध वो वैराग्य ले सकते अभी। जब बोध वो वैराग्य ले तब थीर में क्या देर है, बस एक चित डट जाइए मन जीत मुक्त सवेर है।
जितने भी जीव मनुष्य शरीर में आए हुए हैं, सब गुरु भक्ति के अधिकारी हैं। ऐसा नहीं कहा जा सकता कि अमुक योग्यता वाले व्यक्ति ही गुरु भक्ति के अधिकारी हैं। जो इतना पढ़ लेगा वही गुरु भक्ति कर सकता है, अनपढ़ भक्ति नहीं कर सकता। जो ऐसा धनवान है वो भक्ति कर सकता है, निर्धन भक्ति नहीं कर सकता। जो अमुक जाति में पैदा हुआ है वही भक्ति कर सकता है, और उसे छोटी जाति वाले भक्ति नहीं कर सकते। जो अमुक देश में पैदा हुआ है वो कल्याण का अधिकारी है, वो भक्ति अधिकारी है। उससे बाहर पैदा हुए लोग भक्ति का अधिकारी नहीं है। या जो पुरुष शरीर में जीव हैं वही भक्ति का अधिकारी है, और जिस शरीर में जीव हो भक्ति का अधिकारी नहीं है, ऐसा नहीं है। सब अधिकारी हैं। स्वामी शंकराचार्य ने लिखा है, मोक्ष यदि किसी जीव को मोक्ष लेना होगा तो उसे भारत में पैदा होना होगा। भारत में पैदा लेना, जन्म लेना पड़ेगा। भारत से पैदा जो बाहर, भारत बाहर से जो जन्म लेगा वो मोक्ष अधिकारी नहीं है। और भारत में पैदा हुआ उसमें भी आर्यावर्त, आर्य मतलब विंध्याचल से लेकर के हिमालय के बीच का जो क्षेत्र है आर्य, अब विंध्याचल उधर लेना दक्षिण भारत में, वो मोक्ष अधिकारी नहीं होगा। उसमें भी ब्राह्मण जाति में पैदा होना पड़ेगा और ब्राह्मण में पुरुष होना पड़ेगा, तब मुक्त होगा। इतनी इतनी शर्त है उनकी। ब्राह्मण तो है लेकिन स्त्री शरीर में हो गया ब्राह्मण घर में, तब मुक्ति नहीं मिलेगी। लेकिन <coughs> हाँ, ऐसा होता कि ब्राह्मण घर के नारियों को कोई पाप नहीं लगेगा, चाहे चोरी करे, चाहे व्यभिचार करे, चाहे हत्या करे, पाप नहीं लगता उसको, तो बंधन भी नहीं होता है, तो इसलिए मुक्ति भी नहीं होगी। लेकिन जब स्त्री हो चाहे पुरुष हो, चाहे भारत का आदमी हो चाहे विदेश का आदमी हो, चाहे ब्राह्मण हो चाहे शूद्र हो, जो भी गलत काम करेगा उसे पाप लगेगा, संस्कार उसका बनेगा। तो उन संस्कारों को काट करके वो मुक्ति का काम क्यों नहीं कर सकते? लेकिन लोगों ने भी मुक्ति के लिए एक शर्त रख दिया है। हाँ, शर्त ये होनी चाहिए भी कि विषय वासना का त्याग हो, आसक्ति का त्याग हो, मोह ममता का त्याग हो, वैराग्य हो, भक्ति हो, स्वरूप बोध हो, ये तो बात अलग है। लेकिन इसमें जाति, वर्ण, देश, लिंग, इन सब का भेद क्या? नरदेह में आए हुए गुरुभक्त अधिकारी सभी। ये तथ्य है कि मनुष्य शरीर में जितने भी जीव हैं आए हुए हैं, ये सब गुरु भक्ति के अधिकारी हो जाते हैं, सब कल्याण के अधिकारी हैं। और सब के सब गुरु भक्तिधारी बोध वो वैराग्य ले सकते अभी। और जो चाहे आज अभी इसी क्षण गुरु भक्ति धारण करके बोध और वैराग्य ले सकते हैं। कल्याण के लिए दो चीज़ की आवश्यकता है, बोध और वैराग्य। बोध स्वरूप का ज्ञान, स्वरूप बोध, जड़ चेतन दोनों के भेद का ज्ञान। मैं चेतन हूँ ऐसे मान लिए, लेकिन बाद में कह दे कि नहीं कि जड़ मुझसे अलग नहीं, जड़ मेरा ही स्वरूप है, तब फिर सही बोध नहीं हुआ। अनेक लोग मानते हैं ये कि जड़ चेतन दोनों एक ही है, भिन्न भिन्न कहाँ है? तो जड़ चेतन को एक मानना बोध नहीं है, अबोधता है। अपने स्वरूप को अंश अंशी व्याप्य व्यापक कारण कार्य भाव से रहित, जड़ तत्वों से सर्वथा रहित समझ लेना, शुद्ध बुद्ध निर्मल निष्काम अकाम, तो स्वरूप का सही बोध हो और पूर्ण वैराग्य हो। वैराग्य अनासक्ति, निष्कामता, निर्मोहता, पूर्ण वैराग्य हो, पूर्ण निष्कामता, पूरी निर्मोहता हो, बस कल्याण हो गया। और इसका अधिकारी मानव मात्र है कोई भी, हाँ, लेकिन इसके लिए गुरु भक्ति की आवश्यकता है। बिना भक्ति के न बोध होगा, न बिना भक्ति के वैराग्य होगा। <coughs> बिना भक्ति के ज्ञान अहंकार का कारण बनेगा और बिना भक्ति के वैराग्य दिखावा का कारण बनेगा। भक्ति ज्ञान और वैराग्य दोनों को संतुलित रखती है, संभाल करके रखती है। भक्ति नहीं है तो ज्ञान अहंकार कारण बनेगा बनेगा, मेरे समान कौन ज्ञानी, मैं इतना बड़े ज्ञानी, वैसे वैसे। उसके लिए गुरु भक्ति धारण। और कोई भी आदमी चाहे तो आज अभी भी गुरु भक्ति धारण कर सकता है। और सही नहीं तो गुरु भक्ति कर रहा है निष्काम होकर के, निश्चल होकर, विनम्र होकर के, तो उसे आत्मबोध हो सकता है। और आत्मबोध का हो, भक्ति और बोध का फल होना चाहिए वैराग्य। तो भक्ति, बोध और वैराग्य यह तीनों हैं। भक्ति, बोध, भक्ति तो भक्ति है ही, बोध ज्ञान और वैराग्य।
भक्ति, ज्ञान और वैराग्य के अधिकारी मानव मात्र है और जब चाहे तब ग्रहण कर सकते हैं। जब बोध हो वैराग्य ले, तब थिर में क्या देर है? और जब पूर्ण बोध वैराग्य हो गया, पूर्ण आत्मज्ञान हो गया और सब तरह से पूरी निष्कामता हो गई, निर्मोहता, कहीं रंच मात्र कोई कामना शेष रह नहीं गई और किसी के लिए मोह नहीं रह गया, तब स्थिर में क्या देर है? तब अपने आप में स्थिर होने में, अपने आप में शांत होने में, कल्याण होने में, जीव जैसा है तैसा रहने में और देर क्या है? कोई बाहरी पर्दा नहीं है, कोई बाहरी दूरी नहीं है। कल्याण से, मोक्ष से बाहर की दूरी होती तो तो वहाँ चलना पड़ता। यहाँ चलना फिरना कुछ नहीं, वो तो अपना ही स्वरूप है। बोध नहीं है, वैराग्य नहीं है, इसलिए मोक्ष दूर जैसा लगता है। इसलिए साहब ने कहा है, एक दूर चाहे सब कोई, एक फल बहुत दूर है, उसे चाहते सब हैं। कल्याण मोक्ष की चाहना किसके मन में नहीं है? मोक्ष मतलब स्वतंत्रता, निर्बंधता, आत्मस्वस्थता, ऐसा सुख जो कभी घटे ना, यही सब तो मोक्ष है। और कौन इसे नहीं चाहता है? लेकिन वो फल दूर हो गया है। क्यों दूर हो गया है? नासमझी के कारण, अज्ञान के कारण, विषयासक्ति मोह के कारण। विषयासक्ति मोह मिल जाए, मोक्ष अभी मिल जाए तत्काल, क्योंकि वो अलग है नहीं, अपना स्वरूप। तो जब बोध वो वैराग्य ले, जिन्होंने पूर्ण बोध वैराग्य ले लिया, जिसे अपने स्वरूप का पक्का निश्चय हो गया, स्वरूप बोध हो गया, अब पूर्ण निष्कामता हो गई, सब तरह से अनासक्त, तब उसके मुक्त होने में, अपने आप में स्थिर होने में क्या देर है? बस एक चित्त डट जाइए मन जीत मुक्त सवेर है। बस एक चित्त से डटने का आवश्यकता है, समर्पण। आधा तिहाई ढंग से काम नहीं बनेगा। आज तो खूब डट गए, चार दिन छोड़ दिए, फिर दो दिन कर लिए, फिर छोड़ दिए, इससे भी काम नहीं बनेगा। कर तो रहे हैं, सेवा का भी काम कर रहे हैं, भक्ति का भी काम कर रहे हैं, स्वाध्याय साधना ध्यान चिंतन का भी काम कर रहे हैं, लेकिन आधा तिहाई मन से समर्पित होकर के नहीं है।
उत्साहपूर्वक नहीं है, प्रसन्नतापूर्वक नहीं है, तो उस काम में भरपूर सफलता नहीं मिलेगी। कोई काम हो, दुकान का ही कोई काम है, प्रसन्नतापूर्वक उत्साह से नहीं करता है, तो दुकान में सफलता कैसे मिलेगी, लाभ कैसे हो, दुकान चलेगी कैसे? खेती का ही काम है, किसान समर्पित होकर नहीं कर रहा, उत्साहपूर्वक नहीं कर रहा, मन मार करके कर रहा है। कहीं फसल ठीक होगी, कहीं कम होगी, कहीं घास रह जाएगी, कहीं कुछ और हो जाएगा। हर दिशा में समर्पण चाहिए। और एक चित्त, एक चित्त का मतलब ही है समर्पण। एक चित्त का अर्थ ही है जब जिस काम को करना हो उस समय मन को उसी में बसाए रखना। काम कर रहे हैं कुछ और, मन दल रहा है कुछ और, तो मन बटा हुआ है, एक चित्त दुई ठौर। तो जो का, जो काम अभी सोच रहे हैं वो तो कर नहीं पाएंगे, और जो कर रहे हैं उसमें मन है नहीं तो वो, वो भी बिगड़ जाएगा, तो न इधर के हुए न उधर के हुए। जब जो काम करना हो एक चित्त से, तब सफलता मिलेगी। और कोई भी काम को एक चित्त से करना, समर्पित होकर के, तो काम करना भी ध्यान बन जाएगा। जो हम लोग बैठ करके ध्यान करते हैं, अब किसका मन कितना रुकता है वो तो हर व्यक्ति का अपना अनुभव होगा। तो यहाँ जो बैठ करके ध्यान करते हैं, ये ध्यान इतना ही ध्यान नहीं है। पुस्तक पढ़ रहे हैं और सब दूसरा ख्याल भूल आ गए, खाली पुस्तक पढ़ने में मन है तो पढ़ना भी ध्यान है। भोजन बना रहे हैं और सब बात भूल गई, भोजन बनाने में ही मन लगा हुआ है तो भोजन बनाना भी ध्यान है। झाड़ू लगा रहे हैं, एक चित्त से लगा रहे हैं तो झाड़ू लगाना भी ध्यान बन जाएगा। एक चीज से नहीं लगाएंगे तो कहीं झाड़ू लगेगा, कहीं नहीं लगेगा, कहीं कचरा साफ हो जाएगा, कहीं कचरा पड़ा रह जाएगा। कोई काम करो तो एक चीज से काम करने पर वो काम भी ध्यान बन जाए। जब ऐसा हो जाएगा तब जो ध्यान में बैठते हैं वो ध्यान सधेगा। और काम धाम करते समय, स्वाध्याय सत्संग करते समय, रास्ता चलते समय मन कहीं से कहीं भटक रहा है तो घंटा दो घंटा बैठ कर ध्यान करते हैं, वो ध्यान भी नहीं लगेगा, समय की बर्बादी होगी। तो यहाँ कहा गया है बस एक चित्त डट जाइए। पहली पंक्ति में है कि पूर्ण बोध वैराग्य हो गया, तब अपने आप में स्थिर होने में विलंब क्या है, काल अपने स्थिरता हो गई। तो उसके लिए करना क्या है, बस एक चित्त डट जाइए, एक चीज से डर जाए, अभी मन को जीत करके तुरंत मुक्ति मिल जाता। मुक्त सबेर, सबेर मतलब शीघ्र, जल्दी। बस एक चीज से डर जाए तो अभी मन को जीत लेगा और अभी मुक्ति जल्दी मिल जाए। लोग कहते हैं मन को जीतना, मन को मारना तो बहुत कठिन है। क्यों? एक चीज़ से हम काम नहीं करते, समर्पित होकर ये काम नहीं करते, इसलिए मन को जीतना बहुत कठिन है। मन की चंचलता में तो लाभ का निश्चय है। तो जो भी एक चीज़ से डर गया, मन को जीत करके तुरंत वो मुक्ति लाभ ले लिया। इस अंतिम, इस छंद के अंतिम पद में है, मनुष्य शरीर में जितने भी लोग आए हुए हैं, पढ़ अपढ़, धनी गरीब, विद्वान अविद्वान, स्त्री पुरुष, सब के सब गुरु भक्ति के अधिकारी हैं। गुरु भक्ति के अधिकारी हैं तो मोक्ष के अधिकारी हैं। जिन्होंने गुरु भक्ति धारण किया, गुरु भक्ति धा-, वो अभी भी बोध और वैराग्य धारण कर सकता है। बोध वैराग्य हो गया तो अपने आप में स्थिर होने में कोई देर नहीं है, बस देर है एक चीज़ से समर्पित होने में। एक चीज़ समर्पित हो गया, मन को जीत लिया, तुरंत इसी क्षण वो मुक्त हो गया। बस।